हेलो एवरीवन, वेलकम अगेन टू लन्वरे देतिमन, तो हम लोगों ने 8th क्लास जो है वह है पूरी पढ़ ली है हमारा राजिस्थान में, जिसमें 10 चैप्टर थे, ठीक है, बहुत इंपोर्टेंट थे, जहां हमने देखा कि जोग्रफी के भी बहुत सारे चैप्टर थे और हिस्टरी के भी चैप्टर थे, ठीक है, तो यदि आप लोगों ने 8th क्लास नहीं पढ़ी है, तो पढ़िएगा, most important है, किसी भी एक्साम के त्यारी करने के लिए, राजिस्थान में आप लोगों को ये चैप्टर पढ़ने ही पढ़ेंगे, ठीक है, तो चैप्टर पढ पढ़ना चाहिए, जिन बचोंने नहीं पढ़ा है, ठीक है, तब ही आप लोगों को question answer याद होंगे, और जिन बचोंने course लिया है, तो उन बचों को जो PDF फाइल है, वो आप लोगों तक पहुंच जाएगी, जैसे ही chapter complete हो जाता है, तो चलिए स्टार्ट करेंगे, question 1 देखि मराठा शक्ती को 18 सदी के राजिस्थान का हम chapter पढ़ रहे हैं, तो उसमें मराठा शक्ती को सरवथम किसने संगठित किया था, तो यहां सिवाजी ने सबसे पहले संगठित किया था, ठीक है, औरंग जेव की मृत्यू के बाद जो है, वो मराठा शक्ती ने यहां पर राजि करना प्रारंब कर दिया था, ठीक है, तो सबसे पहले तो इन्होंने गुजरात में और उसके बाद जो है, वो राजिस्थान तक यह पहुँच गए थे, आक्रमन करने लगे थे, अगला देखे, औरंग जीव की मृत्यू के बाद मराठा शक्ती ने सबसे पहले कहां आक्रम किया, तो यहां पर मालवा और गुजरात में सबसे पहले आक्रमन प्रारंब कर दिया था, ठीक है, नेक्स्ट देखे, राजिस्थान में मराठों ने सर्व प्रथम कहां प्रवेस किया, तो राजिस्थान में कहां प्रवेस किया, मेवार शेत्र में प्रवेस किया, 1711 में मराठों ने मेवाड में प्रवेस किया था नेक्स्ट देखे मराठों ने कोटा और बुंदी पर आक्रमन कब किया तो एक्जाम में पूछा जाता है question जो है important है कि मराठों ने कोटा और बुंदी पर आक्रमन कब किया था तो 1726 ESP में मराठो ने कोटा और गुंदी पर आक्रवन किया था तो वीडियो जो है वो स्टार्टिंग से एंड तक देखिए जबी आपको सभी चीजें याद हो पाएंगी ठीक है एक भी कुश्चन जो है वो आप मिस ना करें क्योंकि कौन सा जो है कुश्चन आपके एक्जाम में आ जाएं तो उसका कोई नहीं पता होता है इसलिए बहुत इंपोर्टेंट है चैप्टर भी और हर एक कुश्चन इंपोर्टेंट है तो वीडियो जो है वो इस तरीके से बार-बार सुनिएगा question answer का जैसे आप गाना सुनते हैं तो आपको सारी चीजे learn हो जाएंगी मराठों ने बूंदी के किस सासक को 22 अपरेल 1734 सीसवी में दوبारा शाषक बनाया था तो मराठों ने 1726 सीसवी में कोटा बूंदी पर अधिकार कर लिया था और यहां के सासकों से वो खेराज यकल लेने लगे थे ठीक है फिर 22 अपरेल 1734 को यहां पर बुद्ध सीन को दوبारा से यहां का शाषक जो है मराठों ने बना दिया होरुना सम्मेलन कब बुलाया गया वा अध्यक्षता किस ने की तो राजपू शाषक जो थे वो परिशान होने लगे थे किस वज़े से मराठों के आक्रमर से पहले मुगलों से परिशान थे मुगलों का पतन जो है वो हो चुका था उसके बाद मराठों ने यहां एंट्री कर ली थी अब मराठों से परिशान होने लगे थे तो इसके लिए राजपू शाषकों ने होर्डा सम्मेलन बुलाया, ये होर्डा सम्मेलन बुलाया बहुत important है, बहुत बार एक्जाम में आ चुका है, 17 जुलाई 1734 इस वी को होर्डा भीलवाडा में यहां पर बुलाया गया होर्डा सम्मेलन, इसकी अध्यक्षता जो है मेव होर्डा सम्मेलन में किन-किन राजपू शाषकों ने भाग लिया, तो बहुत सारे राजपू शाषकों ने भाग लिया था, और important जो याद रखेंगे आप वह है, आमेर के सवाई जैसिंग, जोतपूर के अभह सिंग, नागोर के बक्त सिंग, कोटा के महाराव सुर्जन सा और जगस सिंग सेकिंड, जिन्होंने अध्यक्षता की थी होर्डा सम्मेलन की, नेक्ट देखें, होर्डा सम्मेलन में सभी शाषकों ने कहां एकत्रित होने की योजना बनाई थी, तो सभी ने मिलकर एक जुट होकर ये योजना बनाई थी, कि जो है, जो भी सत्रू है, मरा पालना नहीं हुई, क्योंकि शाषकों ने ही एक दूसरे का साथ नहीं दिया, हुरुडा सम्मेलन क्यों असफल रहा, तो इसका कारण था एकता का अभाव, इसके अलावा निरनेयों की असपस्ट था, निरने ही नहीं लिया जा रहा था, आमेर के सवाई जैसिंग की उदासीन ठीक है, और इस वज़े से जो मराठे हैं, वो राजिस्थानी शाषकों पर अपना प्रभुत्व जमाने में सफल हो जाते हैं, Question 10 देखें, राजिस्थान नीती का आंकलन करने के लिए पेश्वा बाजी राव ने अपनी माता राधावाई को कब राजिस्थान में तीर्थी यात्रा पर भेजा, तो सबसे पहले जो पेश्वा बाजी राव थे, उन्हों ने क्या किया, कि सबसे पहले तो ये आखा कि र सबसे लोट आई, 1735 इसवी में, उसके बाद इन्होंने राजिस्थान जो है इसका दोरा किया और यहां से चौत वसूली प्रारम कर दी, जैपूर उत्रादिकार संघर्ष कब हुआ, वा किसके बीच हुआ, तो होड़ा सम्मेलन जो है असफल इसी वज़े से हुआ था कि र इसवी में, ठीके, तो यहाँ पर उत्रादिकार के निर्ने में, यहाँ पर धखल देने का अवसर जो है, वो मराठों को मिल जाता है, क्योंकि जब आपस महीं लडाई हो रही होती है, तो बाहर का व्यक्ति तो आकर यहाँ पर अपना कार्य करना स्टार्ट कर देता है, ठीक ही हम देखते हैं जैपुर उत्रादिकार संगर्स में कि जो महाराना अमर सिंग सेकंड थे उनकी जो पुत्री थी उसका नाम था चंद्रकुवर बाई ठीक है तो यहां पर सर्थ यह रखी गई थी कि सवाई जैसिंग जो है वो शादी करेंगे चंद्रकुवर बाई से और उन चंद्रकुवर बाई का सवाई जैसिंग के साथ में तो लड़ाई तो संभव ही है होगी ही क्योंकि राजपूतों में एक जो चीज चलती थी कि जो बड़ा पुत्र होगा उसी को सिंगहाशन पर बिठाया जाएगा और यहां चंद्रकुवर बाई के जो पुत्र होता है सवाई जैसिंग की मृत्यू कब होई थी तो यहां जो है सवाई जैसिंग की मृत्यू 1743 इसवी में होई थी सवाई जैसिंग का बड़ा बेटा कौन था तो बड़ा बेटा था यहां पर इस्वरी सिंग ठीके और चोटा बेटा कौन था माधाव सिंग माधाव सिंग किसका पुत्र था राजकुमारी चंद्रकुवरी का ठीक है और चंद्रकुवरी जो है वो किसकी पुत्री थी महाराणा अमर सिंग सेकंड की तो ये जो है नाम सभी याद रखी कि कौन किसका पुत्र है या कौन किसकी पुत्री है विवहाद जो है वो किसके बीच में हुआ था यही ये जो है एकजाम में पूछा जाता है, सवाई जैसिंग और चंदु सत से इश्वरी शिंग को चनोती देथी, तो मादव सिंग जो है वो इश्वरी सिंग से छोटा था, तो यहां पर इसकी जो हैल्प करते हैं, वो करते हैं जगसिंग सेकिंद, जोदपूर उत्रादिकार संगर्स किन किन के बीच में हुआ तो राम सींग और भक्त सींग के बीच में जोदपूर उत्रादिकार संगर्स हुआ था और जैसे ही यह संगर्स होता है मराठों को पता लग जाता है और मराठे जो हैं यहां पर हस्त शेप करना प्लारम कर देते हैं मेवाड में उत्रा दिकार संगर्स किसके बीच में हुआ था तो यहाँ अरी सिंग और रतन सिंग थे तो यह जो दोनों दावेदार हो गए थे सिंखासन या गद्धी पर बैठने के लिए ठीक है दोनों ही राज सिंग सेकिंड के बेटे थे और यहां पर उत्रादिका संगर्स जो होता है अरी सिंग और रतन सिंग के बीच में राजे स्थान के राजियों में सर्व प्रथम संदी अंग्रेजों के साथ किसने की थी तो सबसे पहले जो है अब देख Falls おлем वह स्थरासिप कर रहे थे तो यहां मराथां से बहुत ज़्यादा परेशान होने लगे थे राजपूत शाषक तो इन्होंने क्या किया कि हुआ नंग्रेजों से हैल्प मांगी और अंग्रेजों से जो है अठारा सो 1718 की जो संदी है करन ही परिक्षाओं में ये कुशन आपको देखने को मिल जाए तो राजिस्तान के राजियों में सबसे पहले संदी जो है वो अंग्रेजों के साथ किस ने की थी भरतपुर राज्ये ने की थी 1818 इस वी तक किसे राज्य को छोड़ कर सभी राज्यों ने अंग्रेजों से संदी कर ली थी तो यह जो संदी है यह 1817 से 1818 की है ठीके तो यहां पर सभी राज्यों ने संदी कर ली थी धीरे धीरे भरतपुर ने सबसे पहले करी थी और उसके बाद जो है सिरोही राज्य जो है इसको छोड़ कर सभी ने कमपनी का संद्रक्षन सुईकार कर लिया था सिरोही राज्य ने संदी पर हस्ताक्षर कब किये तो बाद में जो है मारवार ने जब विरोध गिया था तो उसके बाद में सिरोही ने भी संदी की तो ये संदी जो है सिरोही राज्ये ने 1823 इस्वी में की थी तो इसका मतलब क्या हुआ अब जो पूरा जो राजिस्थान है वो थोड़े ही समय में अंग्रेजों के सनुक्षन में आ गया था तो हाला कि राजपू शाशक ये नहीं जानते थे कि मराठों से ये बच गए है और अंग्रेजों के चंगुल में फस गए है मराठों से बचने के लिए राजपू शाशकों ने अंग्रेज सरकार से कब संदियां सुरू की थी तो अठारा सो सत्रा अठारा की ये संदी है ये ध्यान में रखेंगे तो यहाँ पर ये चैप्टर जो है वो आपका पूरा होता है अठारवी सदी का राजिस्थान ठीक है 22 कुशन जो है इस चैप्टर में से निकले हैं most important कुशन है और इनको आप बहुत अच्छे से रट लीजिए घोट लीजिए क्योंकि ये चीज जो है वो आपकी एक्जाम में आ सकती है ठीक है मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में जहां हम 1857 का सुतंतरता संग्राम जो है राजिस्थान में जो हुआ था उस चैप्टर से सम्बंदित प्रशनों जो हम करेंगे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू